ड्रग्स को लेकर सात राज्यों की हुई बैठक को लेकर इसका असर अब अंबाला में भी देखने को मिला है। अंबाला में आज पुलिस अधीक्षक अशोक कुमार ने प्रेस वार्ता की और बकायदा पत्रकारों के माध्यम से ये संदेश दिया कि अब किसी भी कीमत में अंबाला में ड्रग्स को नहीं बिकने दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि ड्रग्स को बेचने में जो भी संलिप्त पाया जाएगा उसके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी। भले ही ड्रग्स को बिकवाने में अगर कहीं उनके मुलाजिम भी पाए गए तो उनको भी किसी कीमत पर बख्शा नहीं जाएगा। अशोक कुमार ने साफ किया कि ड्रग्स एक जहर है जिससे हमारी पीढ़ी खराब हो रही है, इसलिए इसकी रोकथाम जरूरी है और इसकी रोकथाम के लिए जो भी भरसक प्रयास होंगे वो जरूर करेंगे। अंबाला को नशा मुक्त बनाने और ड्रग्स पर नकेल कसने के लिए अंबाला पुलिस सख्ती से निपटने की योजना बना रही है, जिसको लेकर पुलिस अधीक्षक द्वारा सभी पुलिस कर्मियों को बकायदा हिदायतें जारी कर दी गई हैं। इसको लेकर अलग से टीमें होंगी जो ड्रग्स बेचने वालों को पकड़ेंगी और कार्रवाई करेंगी। पुलिस अधीक्षक अशोक कुमार ने इसकी जानकारी देते हुए बताया कि अंबाला में ड्रग्स को खत्म किया जाएगा। यदि कोई पुलिस अधिकारी या कर्मचारी ड्रग्स बिकवाने में संलिप्त पाया गया तो उसे भी बख्शा नहीं जाएगा। अंबाला पुलिस अधीक्षक ने कहा कि यदि कोई पुलिसकर्मी ड्रग्स का आदी पाया गया तो उसका डोप टेस्ट भी करवाया जा सकता है।
हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी ने जो ये पहल की है ड्रग्स के बारे में, और चार मुख्यमंत्री आए और उसमें बाकी जो स्टेट्स के उच्च अधिकारी आए हैं, उनके साथ जो मीटिंग ली है ड्रग्स के बारे में, इसके बारे में हमने भी कल अपनी एक जियोज की मीटिंग रखी है और हम इसमें प्लान बनाया हमने कि हम इसके अंदर पूरी तरह से कोशिश करेंगे कि अंबाला डिस्ट्रिक्ट पूरा नशा मुक्त हो जाए। तो इसके लिए हम अभियान चलाएंगे ताकि अंबाला में किसी को भी ड्रग्स बेचने की कोई भी तरह से हर तरह से सख्ती की जाएगी। और इसके बारे में हमने कल अपने डीएसपी साहबान और सीआईए इंस्पेक्टर साहबान की मीटिंग रखी थी और मीटिंग में उनको कड़े निर्देश दे दिए गए और एसएचओ साहबान को भी बिल्कुल कड़े निर्देश दे दिए गए हैं कि किसी भी तरह से ड्रग्स के अगर जो किसी की उसमें संलिप्तता पाई गई उसको किसी भी हालत में नहीं बख्शा जाएगा। अगर जो उसकी उसमें मौजूदगी या संलिप्तता उसमें पाई गई उसके खिलाफ भी वही एक्शन होगा जो एक मुलजम के साथ होगा। तो हमारा माननीय मुख्यमंत्री जी का जो ये संदेश हमारे पास आया है और इसको हमने ध्यान में रखते हुए अपने ज़िले में हम पूरी तरह से कोशिश करेंगे कि अंबाला ज़िलों को हम ड्रग्स से बिल्कुल मुक्त कर दें और अंबाला में कोई भी ड्रग्स ना हो। और इसके लिए हमने मुहिम अपनी पूरी तरह से चला दी है, टीमें बना दी गई हैं, हर डीएसपी इसको मॉनिटरिंग कर रहा है अपने अपने थाने के एरिए में, एएसपी साहब इसके नोडल अफसर बनाए हैं। तो इसको हम पूरी तरह से ड्रग्स को ख़त्म करने के लिए ये अभियान चला रहे हैं ताकि हमारे मुख्यमंत्री जी ने जो ये सात स्टेट्स का अभियान चलाया उसमें हमारी स्टेट सफल हो सके।
ड्रग्स की बिक्री के रोकथाम के लिए अंबाला के नए पुलिस अधीक्षक अशोक कुमार की ये मुहिम कितना रंग लाएगी, ये तो आने वाला समय ही बताएगा, लेकिन जिस तरीके की सख्ती के संदेश अशोक कुमार ने दिए हैं, उससे यही लगता है कि वह जरूर इस पर प्रतिबंध लगा पाएंगे।